उन्होंने कहा यही डालो उसके मुख में।
मतलब ये है कि वो डेथ हो चुकी थी उनकी, वो जीवित हो गई हैं।
जीवित हुई है।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बागेश्वर धाम और बागेश्वर बाबा की पूरी सच्चाई बताने वाली हूँ और साथ ही जानेंगे कि आखिर कैसे एक मरी लड़की बागेश्वर धाम में जिंदा हो गई, जिसे देखने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। क्या सच में इनके पास कोई शक्तियां हैं या ये लोगों को बस यूं ही पागल बनाते हैं? बस मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आजकल आपने इंटरनेट पर लंबे बालों वाले, माथे पर चंदन का टीका लगाए प्रवचन देने वाले इस शख्स के बारे में बहुत सुना होगा। आए दिन इनके वीडियोस आपने देखे होंगे, पर क्या आपको मालूम है कि ये कोई साधारण शख्स नहीं है, बल्कि इनके ऊपर स्वयं बालाजी यानी कि हनुमान जी की कृपा है और इनके पास कुछ ऐसी शक्तियां हैं कि ये लोगों की मन की बात उनके बिना बोले ही जान लेते हैं और उनकी समस्याओं को पहले से ही कागज़ पर लिख देते हैं। और आजकल तो ये भूत प्रेत भगाने के भी एक्सपर्ट बने हुए हैं। दोस्तों, बागेश्वर बाबा फेमस होने के लिए चमत्कार नहीं करते, बल्कि इनके चमत्कारों के कारण ही ये फेमस होते चले जा रहे हैं। दोस्तों, बालाजी बागेश्वर धाम की देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी बहुत चर्चाएं सुनने में आ रही हैं, लेकिन बहुत से लोग बागेश्वर धाम में होने वाले चमत्कारों की सच्चाई नहीं जानते हैं। बागेश्वर धाम की सच्चाई की बात करें तो आपको बता दें कि यहाँ के महाराज श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी, जिनको आज पूरे देश में बालाजी सरकार के नाम से जाना जाता है, उनका जन्म छतरपुर के एक छोटे से गांव में हुआ था। ये एक ब्राह्मण परिवार से ताल्लुकात रखते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि आज धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी, जो कि पूरे देश में एक महान विद्वान और गुरु जी के रूप में जाने जाते हैं, असल में दोस्तों धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी भगवान शिव जी के अवतार हनुमान जी के परम भक्त हैं और उन्होंने 12 साल की छोटी सी उम्र में ही बालाजी की सेवा करनी शुरू कर दी थी और उसी तपस्या का प्रभाव है कि आज वो किसी भी इंसान के कष्टों को बिना बताए ही पर्चे पर लिख देते हैं, जिसे देख लोग हैरत में पड़ जाते हैं कि आखिर बाबा उनके कष्टों के बारे में उनके बिना बताए कैसे जान लेते हैं। यहाँ तक कि धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ये तक बता सकते हैं कि आप क्या सोच रहे हैं। उनके द्वारा लिखा गया एक एक शब्द शत प्रतिशत सत्य होता है। आज तक कोई भी उन्हें झूठा साबित नहीं कर पाया। जब ये बात लोगों के बीच प्रचलित हुई तो बड़े बड़े न्यूज़ चैनल वाले बागेश्वर महाराज की और उनके दिव्य दरबार की शक्तियों के बारे में जानने के लिए उनके धाम पहुंच गए। लेकिन दोस्तों, मीडिया वालों की बोलती तो तब बंद हो गई जब खुद बागेश्वर बाबा ने उनकी पोल खोल कर रख दी, जिसके बाद मीडिया वालों को बागेश्वर धाम से नतमस्तक होकर उल्टे पांव वापस लौटना पड़ा। हालांकि वो साथ में बागेश्वर बालाजी महाराज से आशीर्वाद लेकर भी आए। बागेश्वर महाराज जिन्होंने बालाजी की कृपा से हजारों भक्तों का भला किया है और वर्तमान में विदेशों की यात्रा भी कर रहे हैं ताकि विदेशों में रहने वाले लोगों की सहायता भी कर सकें। आपको बता दें कि बागेश्वर धाम भारत का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। यहाँ पर बालाजी सरकार की कृपा है। बागेश्वर धाम के पुजारी पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री गर्ग जी हैं। ये भारत का एकमात्र ऐसा चमत्कारी धाम है जिसने साइंस और टेक्नोलॉजी को पूरे तरीके से हिलाकर रख दिया है। ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे कोई व्यक्ति बिना बताए लोगों के मन की बात जान सकता है? और आजकल तो ये भूत प्रेत भगाने के भी एक्सपर्ट बने हुए हैं। लोगों की तबीयत ये चुटकियों में ठीक कर देते हैं और उनकी परेशानियों को पहले से ही पर्चे पर लिख कर भी रख देते हैं। कहा जाता है कि बागेश्वर महाराज के ऊपर बालाजी यानी कि हनुमान जी की बहुत बड़ी कृपा है और उसी कृपा के चलते इस तरह के चमत्कार देखे जा सकते हैं। और तो और कहा जाता है कि बागेश्वर सरकार का एक अदृश्य सेनापति भी है जो भूतों को भगाने में इनकी मदद करता है। कहा जाता है कि इनका अदृश्य सेनापति किसी को दिखाई नहीं देता। बागेश्वर बाबा को ये सेनापति बालाजी महाराज की कृपा से प्राप्त हुआ है। तो आजकल बाबा जी लोगों के भूत प्रेत जिन भी उतारने लगे हैं और इससे संबंधित एक बात आजकल सामने आ रही है जिसके मुताबिक उन्होंने एक मरी हुई लड़की को जिंदा कर दिया। तो आइए जानते हैं कि आखिर कैसे एक मरी लड़की को जिंदा किया गया। दरअसल दोस्तों, बागेश्वर धाम में घटी एक घटना 11 जुलाई की घटना है। एक माँ अपनी बेटी को यूपी से बागेश्वर धाम लाती है। उनकी बेटी बहुत बीमार थी, वो लगभग बेहोशी की हालत में थी। उनकी बेटी के इलाज के लिए सभी डॉक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिए थे कि ये अब नहीं बच पाएगी। लड़की पर भूत बाधा थी। माँ बेटी को लेकर जैसे तैसे बागेश्वर धाम आती है। भूत बाधा काफ़ी परेशान करने लगती है। वो लोग जैसे तैसे मंदिर की परिक्रमा पूरी कर लेते हैं। फिर दोनों अन्नपूर्णा के भंडारे के पास पहुंच जाती हैं और उस दिन भीड़ बहुत ज़्यादा होती है, जिस कारण माँ बेटी का साथ छूट जाता है और भीड़ में बेटी के ऊपर से तीन चार हज़ार लोग गुजर जाते हैं, जिससे माँ चिल्लाते हुए इधर उधर भागने लगती है। फिर एक दो घंटे बाद उसको उसकी बेटी तो मिल जाती है, लेकिन तब तक बेटी की मौत हो जाती है। बेटी को मरा देखकर माँ और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है और वहाँ पर भीड़ इकट्ठा हो जाती है। लोग उस बच्ची को देखने लगते हैं। सब कहते हैं कि ये लड़की तो अब मर चुकी है। माँ का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। बागेश्वर धाम का दरबार चल रहा था, तभी वहाँ एक कर्मचारी वहाँ गुरुजी के पास जाकर उन्हें इस सारी घटना के बारे में बताता है। तभी गुरुजी कर्मचारी को भभूति दे देते हैं और कहते हैं कि जाओ इस भभूति को उस लड़की के मुख में डाल देना। फिर कर्मचारी वहाँ लड़की की माँ को भभूति दे देता है और कहता है कि इसे लड़की के मुंह में डाल दो।
माँ जैसे ही बच्ची के मुख में भभूति डालती है तो उसके तीन घंटे बाद उसकी सांस चलने लगती है और लड़की सीताराम बोलते हुए खड़ी हो जाती है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन हाँ दोस्तों, ये चमत्कार, ये शक्तियाँ इनके अंदर यूं ही नहीं आई हैं, बल्कि इसके लिए धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने कठोर परिश्रम किया है, तब जाकर वो बागेश्वर महाराज के तौर पर पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हैं। दोस्तों, बागेश्वर धाम का इतिहास बहुत पुराना है। बागेश्वर धाम की सच्चाई के बारे में बताते हुए लोग कहते हैं कि बागेश्वर धाम मंदिर चांदेल कालीन है और सन 1986 में गांव वासियों द्वारा इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था और उसके उपरांत ग्राम घड़ा के बाबा सेतुलाल गर्ग चित्रकूट से शिक्षा लेकर अपने गांव गड़ा में प्राचीन कालीन मंदिर पहुंचे। उसके बाद वो रामकथा के साथ साथ झाड़ फूंक का काम भी करने लगे और कई बार विशाल भंडारे के आयोजन किए गए, जिसमें बागेश्वर धाम की लोकप्रियता और भी ज़्यादा बढ़ती चली गई। आज बागेश्वर धाम को संभालने वाले श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी का जन्म 4 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को छतरपुर, मध्य प्रदेश में हुआ था। जब वो छोटे थे तो उनका बचपन भी साधारण बच्चों की तरह ही बीता। घर वाले आर्थिक रूप से मजबूत नहीं थे, जिसके कारण इन्होंने बचपन में कई सारी परेशानियों का सामना किया, लेकिन हनुमान जी के प्रति इनका प्यार इतना ज़्यादा था कि ये हनुमान जी की भक्ति में लीन हो गए, जिसके बाद इन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता था। सालों तक इन्होंने हनुमान जी की भक्ति करी और आज हम सभी उस भक्ति का परिणाम देख ही सकते हैं, जहां बागेश्वर महाराज अपने भक्तों को अपनी शक्ति से एक नया जीवन दे देते हैं, उनके दुख तकलीफ दूर कर देते हैं, उनके जीवन से जुड़ी सच्चाई उनके सामने रखते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग चिंता मुक्त होकर बेहतर जीवन जी सकें। यही बागेश्वर महाराज का एकमात्र उद्देश्य है कि वो जितने लोगों का हो सके उतने ज़्यादा लोगों का उद्धार करें और लोगों को जीवन की सही राह पर लाकर खड़ा कर दें। तभी तो ये बिना थके बिना रुके अपना दरबार लगाते हैं और लोगों की मदद करते हैं। जहां ये बचपन से ही रामायण, महाभारत जैसे काव्यों का अध्ययन करते आ रहे हैं और उनकी आंखों का तेज बात करने का तरीका और चेहरे की चमक ये साफ जाहिर करती है कि ये बहुत ज्ञानी हैं। हालांकि जो लोग इनके धाम नहीं गए हैं वो उनके चमत्कारों से वंचित हैं और अभी भी इनको ढोंगी कहते हैं। बाकी आपका बागेश्वर महाराज पर क्या कहना है हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।